जैराम जी से निवेदन करूँगा इस समय लोटस की बाते ना करें इस समय हिमाचल की परिस्तिती ठीक नहीं है अभी कृपया करके अपनी राजनीती को पिछे रखे और यहां पे सयोग करें सुखुजी का सयोग करें सरकार का सयोग करें हिमाचल को इस विप्रीत परिस्तिती से बहार निकालने में अपना योगदान दे अभी 6 मिने ही हुए है सत्ता से बहार आने के बहार उनको प्रदेश की जनता ने किया है इतना लोब लालच अच्छा नहीं है जैराम जी से निवेदन करूंगा इस समय लोटस की बाते ना करे इस समय हिमाचल की परिस्तिती ठीक न मेने ही हुए है सत्ता से बहार आने के बहार उनको प्रदेश की जनता ने किया है इतना लोब लालच अच्छा नहीं है और इतनी हवस जो है वो राजनितिक हवस जो है वो नहीं होनी चाहिए है ठीक है आपको mandate दिया है to sit out in the opposition so be in the opposition and play a credible role in the opposition don't try to undermine political institutions by the might of the central government यह सही चीज नहीं है हिमाचल की हक में नहीं है और यह चीज मैं पूरी दावे के साथ कह सकता हूँ कि हिमाचल प्रदेश में operation lotus कभी भी successful नहीं होगा हिमाचल में मजबूत सरकार Congress Party की है 40 विधायक है और पूरा 5 साल Congress Party मुखे मंत्री जी के नितित्व में हिमाचल प्रदेश के अंदर क वारे करेगी और जो हमने बाते कही हैं उनको हम पूरा कर रहे हैं और हिमाचल प्रदेश की जनता पूरी मजबूती के साथ Congress Party के साथ खड़ी है और मुखे मंत्री जी के साथ खड़ी है